तो सबसे पहले मैंने काड़ पेट्स लिए और यह तिल्ला लिए सिल्वर फैलर में डिजाइन बनाने के लिए बाटर पेपर पर डिजाइन को ट्रेस कर लिए आप वीडियो को जूम करके इसको ट्रेस कर सकते हैं धीजाइन ट्रेस की है इसके उपर हमने निदल के साथ शुराख करने के हम फैबरिक के ओपर डिजाइन को पिरिंट कर सके यह मैंने शुराख कर लिए हैं इसके बाद हम फैबरी के ओपर इसको रखेंगे डिजाइन को और इसके बाद जो स्वेदी है और पारा मिक्स हुआ है और मटी का ओईल है यह तीन चीज़े हैं हम इसके ओपर दो से तीन मर्दबा कर लेंगे और यह फैबरी के ओपर यह डिजाइन प्रिंट हो जाएगा थोड़ा अच्छे तरीके से करें और यह पेपर जो हिले ना मुस्से तो थोड़ा सा हिल गया यह देखे थोड़ा सा खराब भी हुआ डिजाइन डिजाइन को फैब सबसे पहले मैंने दो काट बिट्स लिये हैं इनको स्टिच की है थोड़ा सा स्टिच करना है इसके बाद फिर मैंने तीन काट बिट्स लिये हैं इसको स्टिच की है ऐसे हमने जो लाइने बनी हुए इसके अंदर खाली जंग है उनके हिसाब से हमने काट बिट्स लेते जान के बाद दो काट पिर्ट DOंगी इसको स्टीच करूंगी इसको स्टीच डिजाइन काफी असान है बस ट्रेस थोड़ा मुश्कल होगा आप वीडियो से जूम करके यहां फिर वीडियो से स्क्रीन चूट लेके जूम करके इसको ट्रेस कर सकते हैं मुझे तो काफी अच्छा लगा यह डिजाइन है लेकिन वीडियो में इतना खास नजर नहीं आया ज यहां पर लगा लें कि पूरे डिजाइन रेडियो हो गया है हमारा फाइनल लुक ही है आई होब आपको यह डिजाइन मसंद आए अगर डिजाइन मसंद आए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ओके वीडियो में याद रखे को और आपना बहुत ख्यार लगएगा मिलते हैं अगली वीडियो में टीक है अलाफीज